91.2 एफएम पर आप सुन रहे हैं बदलते शहर की धड़कन Hello Haldwani. और मैं हूँ आपके साथ अनिल। और जैसा कि आप सभी जानते हैं कि आज मकर संक्रांति का पर्व हम सभी मना रहे हैं और ये हर साल 14 जनवरी को मनाई जाती है। और आज हम बात करेंगे मकर संक्रांति पर थोड़ा विस्तार से और इस बारे में बात करने के लिए हमारे साथ आज हमारे स्टूडियो में मौजूद हैं उत्तराखण्ड मुक्त विश्वविद्यालय के ज्योतिष और कर्मकांड विभाग से डॉक्टर प्रभाकर पुरोहित। तो डॉक्टर साहब, आपका बहुत बहुत स्वागत है Hello Haldwani के स्टूडियो में।
जी अनिल जी, आपको भी बहुत बहुत मकर संक्रांति की बधाई और सभी श्रोताओं को नमस्कार हमारा।
जी धन्यवाद आपको भी।
जी।
तो जैसे आज हमने विषय चुना है मकर संक्रांति का, इसके बारे में हम विस्तार से आज थोड़ा चर्चा करेंगे। तो सबसे पहली चीज़, मकर संक्रांति क्या है और क्यों मनाई जाती है?
हमारे हिंदू धर्मशास्त्रीय विषयों में, जैसे पुराणों में, अन्य भी धर्म ग्रंथों में इस संक्रांति का विशेष महत्व है। और जैसे कि ज्योतिष शास्त्र में प्रत्येक मास में संक्रांति का शुभाशुभ पुण्य कालों का विवेचन किया गया है। धर्मशास्त्रीय हो या स्मृति ग्रंथ जैसे निर्णय सिंधु पुराणों में संक्रांति पर्व पर त्याज्य और ग्राह्य कर्मों का, यानी क्या चीज़ हमको उस दिन नहीं करना चाहिए और क्या करना चाहिए, सब उल्लेख मिलता है। साल में आने वाली प्रत्येक संक्रांति का वैसे अपना अपना महत्व होता है, परंतु विशेषतः उत्तरायण की पहली संक्रांति मकर संक्रांति का विशेष महत्व है हमारे धर्म कर्मों की दृष्टि से भी, तो इसलिए ये सबसे महत्वपूर्ण है।
जैसे आपने मकर संक्रांति के बारे में कुछ हमें एक सूक्ष्म जानकारी दे दी है, ख़ास तौर पर हम देखते हैं कि मकर संक्रांति हम तब मनाते हैं जबकि सूर्य मकर राशि में प्रवेश कर रहा होता है।
जी।
और संक्रांति शब्द जो जुड़ा है इसके साथ, ये संक्रांति का क्या मतलब है?
जी देखिए, सूर्य का एक राशि पर जब संक्रमण काल, परिभ्रमण काल पूरा होता है तो उसको संक्रांति कहते हैं। यह लगभग तीस दिन का होता है और एक वर्ष में बारह संक्रांतियां होती है। जैसे मिथुन, कन्या, धनु, मीन संक्रांतियां, इनको जो है षड़सित्यायन संज्ञक कहा गया है। इसी क्रम में मेष, तुला को विषुव और वृष सिंह वृश्चिक को विष्णुपद, कर्क याम्यन को तथा मकर संक्रांति सौम्यायन संज्ञक इसमें दिया गया है। इसी संदर्भ में संक्रांति का पुण्यकाल आता है। सामान्यतः सूर्य संक्रांति के प्रवृत्ति काल के पूर्व सोलह घटी तथा सोलह घटी पश्चात का समय पुण्यकाल कहा जाता है। यदि अर्धरात्रि के पहले सूर्य संक्रमण हो तो पूर्व दिन के पर भाग में तथा अर्धरात्रि के अनंतर आगामी दिन पूर्व भाग में पुण्यकाल गिना जाता है। यदि ठीक आधी रात के समय संक्रमण करे, संक्रांति काल हो, यानी संक्रांति एक राशि से दूसरी राशि में प्रवेश हो, तो वो पूर्वा पर दोनों दिन पुण्यकाल माने जाते हैं।
जैसे आपने पुण्यकाल के बारे में बात की, तो एक रेडियो के लिए जो श्रोता होते हैं वो अमूमन कई बार जो एक जिस तरीके की जो एक साहित्यिक भाषा में कहा जाए या फिर एक शुद्ध संस्कृत वाली भाषा में आपने हमारे दो श्रोताओं के सामने रख दिया कि किस तरह से पुण्यकाल का जो एक ड्यूरेशन है वो उस दौर में रहता है।
जी।
लेकिन कई बार रेडियो पर जो सुन रहे होते हैं श्रोता, उनके लिए ये समझना थोड़ा मुश्किल सा होता है। तो इसे आम बोलचाल में या फिर जिस तरीके से हम आम आदमी को समझा सकें या फिर हम समझ सकें, इस तरीके से आप बता सकें तो ज़्यादा बेहतर होगा।
जी जी। देखिए, मकर संक्रांति में जो हमारे पंचांगों में घड़ियाँ, घटी पल इत्यादि होते हैं तो सोलह घड़ियाँ पुण्यकाल की मानी गई है। और इसी में हेमाद्री के मत से कहा गया है कि मकर संक्रमते चत्वारिंशत घटिका पुण्य विशेष तो वक्ष्यते, अर्थात अगली चालीस घड़ी पुण्यकाल मनाई जाती है, यानी पुण्यकाल माना जाता है। इसी प्रसंग में जी जी चालीस घड़ी जो एक ज्योतिषीय वो है, इसमें पंचांगों में निर्दिष्ट होता है।
जी, चालीस घड़ी। जी। हम्म।
ढाई घड़ी का जैसे एक घंटा होता है, उसी मिनट से उसी क्रम में हम मनाएँगे।
जी।
ब्रह्मवैवर्त पुराण में वर्णन है कि कर्क की संक्रांति में तीस घड़ी और मकर की उसमें दस अधिक यानी चालीस घड़ी का पुण्यकाल मनाया जाएगा।
चालीस घड़ी।
मकर राशि में जब सूर्य प्रवेश करता है तो तब इसके साथ साथ उत्तरायण भी शुरू होता है। अयन हमारे यहाँ दो होते हैं, जैसे उत्तरायण और दक्षिणायन। कर्क से धनु का जब तक सूर्य रहेगा वो दक्षिणायन है, और मकर से मिथुन के सूर्य में यानी मकर राशि से शुरू होकर के और मिथुन के राशि तक जब तक सूर्य रहेगा वो उत्तरायण काल होता है। दक्षिणायन में देवताओं की रात्रि और उत्तरायण में देवताओं का दिन कहा जाता है। इसी क्रम में शास्त्रों में इसका विशेष महत्व है। इस वर्ष उत्तरायण मकर संक्रांति का पर्व 14 जनवरी 2021 को है, जैसे हम जानते हैं आज मकर संक्रांति है, और पुण्यकाल अगले दिन यानी कि दस पाँच घड़ी तक रहेगा सूर्य मकर राशि में। इसी क्रम में हम इसमें विविध प्रकार के पूजा पाठ, दान, स्नान इत्यादि हमारे धर्म ग्रंथों में इसका बड़ा महत्व है।
जी, तो इस वर्ष का जो पुण्यकाल है वो अगर आम बोलचाल की भाषा में कितने बजे से कितने बजे तक या फिर किस ड्यूरेशन में रहने वाला है?
देखिए, पूरा दिन जैसे हमने चालीस घड़ी की बात करी तो अगले दिन भी यानी पंद्रह को भी आधा दिवस जो है इसका पर्व, हाँ हाँ, तब तक इसको पुण्यकाल इसका है।
जी। यानी कि लगभग दोपहर बारह बजे तक। जैसे संक्रांति का क्या महत्व हमारे जीवन में रहता है या फिर हम लोग इस दौरान क्या-क्या गतिविधियाँ कर सकते हैं और किन गतिविधियों का जो परिणाम है वो किस तरह का हमें मिलता है?
देखो, हमारे धर्म ग्रंथों में बहुत विस्तृत से इसका वर्णन है। काल माधव कहता है कि संक्रांति यानी दत्तानि हव्य कव्यानि दातृभि तानि नित्यम ददार्त्यर्क पुनर्जन्मनि जन्मनि। रवि संक्रमणे पुण्ये न स्याद्यत्यदि मानव सप्त जन्म स्वरोगी स्यात् दुःखभाग जायते। अर्थात मकर सौम्य उत्तरायण संक्रांति में दान और स्नान का बहुत बड़ा महत्व है। काल माधव धर्म ग्रंथ में कहा है कि उत्तरायण मकर संक्रांति पर्व पर दाताओं द्वारा जो दान करते हैं उनके द्वारा जो भी हव्य कव्य दान सामग्री दी जाती है, सूर्य उन द्रव्यों को, भगवान सूर्य नारायण उन द्रव्यों को जो भी वस्तु हम देते हैं हर जन्म में हमको प्रदान करते हैं। और संक्रांति में एक और भी विशेष बात है, यदि कोई मानव स्नान नहीं करता है तो वह सात जन्मों तक रोगी होकर जन्म लेता है।
दुख भोगता है। इसलिए स्नान दान की विधि शास्त्र पुराणों में इस संक्रांति पर्व पर विशेष महत्व का विशद वर्णन किया गया है। इसी कर्म में जो है संक्रांति में क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए वो आता है।
तो क्या क्या वो गतिविधियाँ हैं जो की जानी चाहिए और क्या क्या गतिविधियाँ हैं जो इस ड्यूरेशन में वर्जित रहती हैं?
जी, इसमें देखिए कालिका पुराण में कहा गया है, कनकम कुलिसम नीलम पद्मरागम च मौक्तिकम एतानि पंचरत्नानि येसे देवस्य मूर्धनि कुलिसम हरिकम रत्नानां चाप्ये कर्षकमैर्द्वा सुवर्ण योजयित्वा तु तस्मिन् वे उत्तरायणे। अर्थात स्वर्ण, पंचरत्न, मोती इत्यादि अनेक रत्न जो होते हैं, यदि जिनके पास नहीं कोई सामर्थ्य है रत्नों को दान करने का, ये तो पुराने काल में जो प्राचीन काल में जो राजा थे, समृद्ध थे, वो रत्न इत्यादि देते थे। तो इसके अभाव में सामान्य व्यक्ति धन धान्य जैसे तिल, कंबल, घृत, अन्न, गुड़ इत्यादि का दान करना चाहिए। इस दिन देवताओं और पितरों के लिए विशेषतः हवन, तर्पण इत्यादि का भी विधान है। ब्राह्मणों को दान देना चाहिए। दान वस्तुओं में सुवर्ण रत्न दक्षिणा, इसके अभाव पर घी, कंबल, अन्न, अनाज इत्यादि आप दे सकते हैं। तीर्थों में जाकर के स्नान करें, जा नहीं सकते हैं तो तीर्थों के जल से स्नान करें। इस अवसर पर एक और विशेष बात है ज्योतिष शास्त्र की दृष्टि से कि यदि किसी का कोई अनिष्ट है जन्म कुंडली में, कोई अनिष्ट ग्रह है, उसका परिहार, उसका निवारण भी करना है, तो उस ग्रह के निमित्त उस दिन दान यदि हम करें, उस वस्तु से संबंधित दान करें, जैसे सूर्य अगर किसी का है तो सूर्य से संबंधित वस्तुओं का दान करें, हैं, जैसे सुवर्ण करें, धान्य करें, अनाज करें, दाल करें। इस प्रकार से जब वो दान, एक तुला दान का भी विधान है हमारे शास्त्रों में, तुला दान करें, तो जब ग्रह के निमित्त हम पीड़ादायक ग्रहों के लिए जब दान करेंगे तो निसंदेह ही उसका फल मिलेगा और आरोग्यता की प्राप्त होगी। इसी क्रम में आता है, तिल तैलेन दीपास्य देया शिवा ग्रहा सुभा सतिलय सतंडुलय शिव पूजिएत विधिवद्विज। तिल का तेल, चावल, गुड़, नमक, दालें, गेहूँ इत्यादि ब्राह्मणों को विधिवत पूजन करके दान करना चाहिए। और इस मकर संक्रांति का हमारे हिंदू धर्म शास्त्रीय सनातनी परंपरा में शास्त्रकारों ने मकर संक्रांति का वो माघ स्नान का बहुत बड़ा पुण्य फल बताया गया है। विशेषतः गृहस्थ जीवन में इसका बहुत ही ज़्यादा महत्व है। आज हम देख रहे हैं कि पहले तो हमारे पहाड़ों में या अन्यत्र मैदानों में भी लोग दूर दूर से हरिद्वार या तीर्थ क्षेत्रों में जाकर के स्नान करते थे, दान करते थे। तो धीरे धीरे प्राय लुप्त तो हो रहा है, क्योंकि लोग अपने आज के व्यस्तता में इतने समय नहीं मिल पाता है। लेकिन तथापि इसकी बहुत बड़ी प्रासंगिकता है और ये पुरा काल से, आदिकाल से हमारे पूर्वजों ने इसका आचरण किया है, तो हमें भी इसको करना चाहिए। शास्त्र भी ऐसा ही निर्दिष्ट करता है।
तो काफ़ी सारी बातें आज हम मकर संक्रांति पर्व के बारे में कर चुके हैं। ये क्यों मनाई जाती है और इस पर्व के दौरान में क्या कुछ हम गतिविधियाँ कर सकते हैं और उनका क्या फल हमें मिलता है, इस बारे में हमने आज काफ़ी बातें की। तो डॉक्टर प्रभाकर पुरोहित, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। और इसके अलावा अगर कोई और बात आप हमारे श्रोताओं से कहना चाहें या फिर इस बातचीत में जोड़ना चाहें तो आपका स्वागत है।
जी, धन्यवाद। और वही है, हम यही कहेंगे कि इस पर्व को बड़े धूमधाम से और बहुत ही उत्साह से मनाएँ और माघ स्नान का बहुत बड़ा महत्व है और अब तो कल से कुंभ भी जो है हरिद्वार में शुरू हो रहा है, तो ज़रूर शास्त्रीय नियमों को धारण करने का प्रयत्न करें और भगवान सूर्य नारायण सबको आरोग्यता प्रदान करें। इसी के साथ सबको शुभकामनाएँ।
तो श्रोताओं, अभी हमने बात की मकर संक्रांति पर्व के बारे में और इस बारे में हमसे बात करने के लिए आज हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद थे उत्तराखण्ड मुक्त विश्वविद्यालय के ज्योतिष और कर्मकांड विभाग से डॉक्टर प्रभाकर पुरोहित। तो डॉक्टर पुरोहित, आपका बहुत बहुत धन्यवाद हमसे और हमारे श्रोताओं से इतनी सारी बातें करने के लिए।
जी जी, धन्यवाद जी।
तो श्रोताओं, इसी के साथ मुझे यानी कि अनिल को भी दीजिए इस कार्यक्रम से इजाज़त। फिर आपसे मुलाकात होगी, तब तक के लिए नमस्कार, खुदा हाफिज़।